दोस्तों, आज के इस सेशन में हम चर्चा करेंगे बिम्सटेक के बारे में, जानेंगे बिम्सटेक क्या है और इससे जुड़े हुए वो सारे महत्वपूर्ण बिंदु जो कि अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। शुरुआत करते हैं बिम्सटेक के बारे में। तो म्यांमार संकट के बीच भारत ने बिम्सटेक विदेश मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी की है। यह सम्मेलन 11 से 12 जुलाई 2024 को नई दिल्ली में संपन्न हुआ। भारत के अलावा इसमें श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, नेपाल और भूटान शामिल हुए। 2024 के बिम्सटेक शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? अगर एग्जाम ये प्रश्न आता है तो ध्यान दीजिएगा कि 2024 का जो बिम्सटेक शिखर सम्मेलन होगा इसकी मेजबानी थाईलैंड करने वाला है। 2024 में बिम्सटेक का ये जो शिखर सम्मेलन होने जा रहा है ये इसका छठवां संस्करण होगा। आपको याद होगा कि बिम्सटेक का जो शिखर सम्मेलन होता है ये दो साल में एक बार आयोजित किया जाता है, यानी कि इसके पहले दो साल पहले जो पांचवां शिखर सम्मेलन हुआ था 2022 में, उसका आयोजन कहां पर किया गया था? कोलंबो, श्रीलंका में। देखो फ्रेंड्स, ये मैप है और इस मैप में आपको पता चल जाएगा कि बिम्सटेक में कितने देश शामिल हैं। बिम्सटेक में कुल मिला के देखेंगे तो सात देश इसमें शामिल हैं। कौन-कौन से? एक तो हमारा प्यारा भारत, फिर है नेपाल, फिर है भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड और श्रीलंका। यही सात देश हैं जो कि बिम्सटेक में शामिल हैं। देखो फ्रेंड्स, ये जो बिम्सटेक है इसमें अगर आप देखेंगे तो दक्षिण एशिया से पांच देश और दक्षिण पूर्व एशिया से दो देश शामिल हैं। आगे उनके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन पहले आप ये समझिए कि शुरुआत में इस आर्थिक समूह का गठन चार देशों के साथ ही किया गया था और इसका जब तब संक्षिप्त नाम था B I S T E C. B for Bangladesh, I for India, S for Sri Lanka, T for Thailand. E C मतलब इकोनॉमिक कोऑपरेशन। तो बिस्ट ई सी के नाम से पहले ये गठित किया गया था मात्र चार देशों के साथ। 1997, उन्नीस सौ सत्तानवे में म्यांमार के शामिल होने के बाद इस समूह का नाम बदलकर B I M S T E C कर दिया गया है, यानी कि इसका नाम तब हो गया बिम्सटेक। अब इसमें B for Bangladesh, I for India, M for Myanmar, S for Sri Lanka and T for Thailand. तो बिम्सटेक इसका नाम कर दिया गया 1997 में। बिम्सटेक सात सदस्य देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है। इसमें दक्षिण एशिया के पांच देश बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका और दक्षिण पूर्व एशिया के दो देश म्यांमार और थाईलैंड शामिल हैं। यह शिखर सम्मेलन हर दो वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है। ध्यान दीजिएगा कि बिम्सटेक का अपना खुद का एक प्रतीक भी है और अपना एक खुद का झंडा भी है। यह उप क्षेत्रीय संगठन 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को बैंकॉक घोषणा के माध्यम से अस्तित्व में आया, यानी कि बिम्सटेक की स्थापना 1997 में की गई। इसका जो सचिवालय है ये ढाका बांग्लादेश में है और बिम्सटेक का जो मुख्य उद्देश्य है ये है कि देशों के बीच आर्थिक सहयोग में सुधार करना।